हेलो ऑफिसर्स, Adda247 के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इससे पहले सेशन में हमने पजल्स डिस्कस की थी, पजल को हमने जस्ट स्टार्ट ही किया था। उस पर मिले हुए आपके फीडबैक और रिस्पॉन्स को देखते हुए वही सीरीज आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं। ठीक है, लास्ट सेशन पर मैं जब आपके कमेंट्स पढ़ रहा था तो मुझे दो चीज़ें ज़रा दिखाई दी वहाँ पर कि सीटिंग अरेंजमेंट नहीं है क्या। तो आगे बढ़ने से पहले मुझे एक चीज़ क्लियर करनी है, यहाँ से आगे हम पजल और सीटिंग अरेंजमेंट में डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे, क्योंकि दोनों में हमें काम क्या करना है, जो भी इंफॉर्मेशन कंफ्यूजिंग फॉर्मेट में दी जाएगी, कंफ्यूज करके दी जाएगी, उसको बस सॉर्ट आउट ही तो करना है। ठीक है ना। तो हमें पजल और सीटिंग अरेंजमेंट को अलग से ट्रीट नहीं करना है, बस जो कुछ भी है सारा पजल ही है, क्योंकि सब में क्या है अल्टीमेटली कंफ्यूजन ही होता है, तो सारी चीज़ें हमारे लिए बस पजल्स ही है। क्लियर हो गया। अब हमें यहाँ पर जो कुछ भी कंडीशंस दी जाएगी उसके हिसाब से हमें थीम समझना है। ठीक है, कल के सेशन में हमने जो कुछ भी पॉइंट्स डिस्कस किए थे उसमें थोड़ा सा हाईलाइट्स देखते हैं और आगे आज उसमें थोड़ा सा इम्प्रोवाइज करते हैं। कल के सेशन में हमने क्या क्या देखा था, सबसे पहले तो हमें पजल का थीम समझना था। थीम समझने के बाद उस थीम के अकॉर्डिंग हमें अपना बेस चूज करना है और फिर कंडीशन को समझकर उसकी कैटेगरी को हमें समझना था। ठीक है, इसी को ध्यान में रखते हुए आज हम और एक पजल को डिस्कस करेंगे और हमारा अप्रोच इसमें थोड़ा सा इम्प्रोवाइज करेंगे। हम क्या अप्रोच फॉलो कर रहे हैं कि सिंपल पजल से लेकर थोड़े से डिफिकल्ट तक चलते हैं और अप्रोच अप्रोच इम्प्रोवाइज करते चलते हैं। ठीक है, इससे क्या होता है कि जब भी कॉम्प्लिकेटेड डेटा हमें दिया जाएगा उससे डील करने में हमें थोड़ी आसानी होगी। क्लियर है? तो हम इसको पजल सॉल्यूशन मतलब एक अप्रोच बिल्डर की तरह देखेंगे। क्लियर हुआ है? आपके स्क्रीन पर एक पजल आएगी, आप खुद पहले उस पजल को सॉल्व कर लेना, खुद ट्राई करने के बाद ही इस वीडियो को आगे लेकर चलना और देखना कि कहां पर गड़बड़ हो रही थी। अगर सॉल्यूशन मिल गया तो बेस्ट केस है। ठीक है, आपके स्क्रीन पर पजल है। सर पजल दिखाना प्लीज। ओके, इस पजल में दिया क्या था, देखो कि आठ लोग आठ फ्लोर की बिल्डिंग पर रहते हैं और सबसे नीचे जो फ्लोर दिया है वो एक नंबर है और सबसे ऊपर के फ्लोर का नंबर है आठ। तो जो भी हमें समझ में आता है इस हिसाब से हम अपना बेस चूज करते हैं। ठीक है, यहाँ पर सबसे नीचे वाला फ्लोर और सबसे ऊपर वाला फ्लोर, मतलब यहाँ पर क्या दिया है, चीज़ों को एक के ऊपर एक अरेंज करना है। तो ये कल जो हमने कैटेगरीज डिस्कस की थी उस हिसाब से कौन सी कैटेगरी हो जाएगी, ये हो जाएगी कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट। ठीक है, तो हमें कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट करनी है और जो भी हमें समझा है उस हिसाब से हम अपना बेस चूज कर लेते हैं। आठ फ्लोर की building, six five four three two and one.
ठीक है, अब हमने बेस तो बना लिया है, अब यहाँ से आगे क्या करेंगे, जो भी कंडीशन हम पढ़ेंगे यहाँ पर रिलेट करने की कोशिश करेंगे और उसको उसके कैटेगरी के हिसाब से डील करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, वो कैटेगरीज क्या होती है, कैसे होती है, हमने इससे पहले वीडियोस में वीडियो में देखा हुआ है। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको वो वीडियो चैनल पर मिल जाएगा। ठीक है, और उसकी लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ओके, चलो, कल के वीडियो में हमने क्या देखा था कि अगर कंफ्यूजन होता है तो तुरंत क्या करना है, हमें पॉसिबिलिटी बनानी है। आज हम ये सीखेंगे, थोड़ा थोड़ा इंप्रोवाइज करते चलेंगे और देखेंगे कि वो पॉसिबिलिटी कब बनानी है, कब नहीं बनानी। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट क्या दिया था हमें, D lives on odd number floor below the floor number six. D कहाँ पर रहता है, छः के नीचे ऑड नंबर फ्लोर पर। छः के नीचे ऑड नंबर फ्लोर कौन सा है, छः के नीचे ऑड नंबर फ्लोर पाँच है, तो क्या डी यहाँ पर पांचवें फ्लोर पर रहेगा? ठीक है, अगर किसी ने ऐसा मतलब निकाला है कि डी पांचवें ही फ्लोर पर होना चाहिए तो यहाँ पर थोड़ी सी गड़बड़ है, क्योंकि छः के नीचे और छः के जस्ट नीचे इसमें थोड़ा सा फर्क होता है। तो यहाँ पर डी कहाँ कहाँ पर आ सकता था, डी पांचवें फ्लोर पर आ सकता था, डी तीसरे फ्लोर पर आ सकता था, या फिर डी पहले फ्लोर पर भी आ सकता था। क्लियर हो गया ये पॉइंट सभी को। अब देखो कल क्या किया था हमने कि जैसे ही कंफ्यूजन होता था वैसे ही अलग अलग पॉसिबिलिटीज बना ली थी। ठीक है, अब क्या करना है, थोड़ा सा इस अप्रोच को हमें इंप्रोवाइज करना है, क्योंकि पजल सीखना है, पजल सॉल्व करने में मास्टर बनना है, मतलब क्या करना है हमें कि जो भी इंफॉर्मेशन दी जाएगी उस इंफॉर्मेशन को हैंडल करने के बस टेक्निक्स सीखने हैं और उन टेक्निक्स को रिफाइन और इम्प्रूव करना है। ठीक है, क्या होता है देखो इससे कि हमारी केसेस थोड़ी सी कम और लिमिट में आ जाती है और इससे हमारा थोड़ा सा टाइम बच जाता है। ठीक है, हमें दूसरी केस मतलब केस तब तक नहीं बनानी है जब तक डी की वजह से बाकी दूसरे किसी का कंफ्यूजन नहीं होगा। जैसे मान लो कोई कंडीशन आती है कि डी और ए के बीच में एक पर्सन रहता है, ठीक है, तो ए को कहां पर लेंगे हम, ए को एक लेने के लिए डी खुद ही फिक्स नहीं है यहाँ पर, तो ए को लिया जा सकता है क्या यहाँ पर? नहीं लिया जा सकता, क्योंकि उसका रिलेशन किसके साथ बताया जा रहा था, डी के साथ, जो खुद ही फिक्स नहीं था। तो हमें केस तब तक नहीं बनानी है जब तक इसकी वजह से दूसरे किसी का कंफ्यूजन नहीं होगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। आगे पॉइंट क्या दिया था, डी और सी के बीच में सिर्फ दो लोग रहते हैं। अब देखो थोड़ी देर पहले हम इसी के बारे में बात कर रहे थे, डी और सी के बीच में दो लोग चाहिए था, पर डी यहाँ पर फिक्स है क्या? डी खुद ही फिक्स नहीं है, तो सी को कहाँ पर लेंगे हम, परेशानी होगी हमें सी को लेने में। ठीक है, तो अब हम अलग अलग केस बनाते हैं, क्योंकि डी की वजह से सी का कंफ्यूजन हो रहा है, तो हमने अलग अलग केसेस बना ली है। ठीक है, अब यहाँ पर हमें इसका कुछ काम नहीं है। ठीक है, अब ये इंफॉर्मेशन हमारे कुछ काम की नहीं है यहाँ पर। क्लियर हो गया। आगे पॉइंट क्या दिया है देखो, not more than two people live between A and G.
पॉइंट ओके, यहाँ पर डी का हमें कुछ काम नहीं है, तो यहाँ पर हमें अब तीनों केस में सी को रिलेट करना होगा। इस केस में अगर हम सी को देखते हैं तो सी कहाँ पर आ सकता है, दो फ्लोर छोड़कर नीचे तो नहीं जाएगा, ठीक है। हमें यहाँ पर सी और डी के बीच में गैप दिया था, उनके बीच में गैप दिया है मतलब यहाँ पर ऊपर नीचे पता नहीं है। रो बेस्ड अरेंजमेंट में हमने क्या किया था, रो बेस्ड अरेंजमेंट में जैसे ही गैप देते हैं वहाँ पर लेफ्ट राइट क्लियर नहीं था, कॉलम बेस्ड अरेंजमेंट में ऊपर नीचे क्लियर नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दो फ्लोर छोड़कर सी नीचे तो नहीं जा सकता था, तो एक दो फ्लोर छोड़कर सी कहाँ पर आना चाहिए, कंफर्म ऊपर आना चाहिए, ठीक है। इस केस में देखो एक दो फ्लोर छोड़कर सी नीचे आ सकता है क्या, नहीं आ सकता था, तो ऊपर चेक करते हैं, एक दो फ्लोर छोड़कर सी ऊपर आ सकता है, सी कंफर्म हो जाएगा। दोनों भी केसेस में सी कंफर्म हो चुका है। इस केस में देखते हैं एक दो फ्लोर छोड़कर सी ऊपर भी आ सकता है और एक दो फ्लोर छोड़कर सी नीचे भी आ सकता है। इस केस में सी का फिर से कंफ्यूजन है, सी को लेकर कंफ्यूजन है, ठीक है। तो सी को जस्ट हम नोट डाउन कर लेते हैं, सी या तो आएगा आठवें फ्लोर पर या आएगा दूसरे फ्लोर पर, कंफ्यूजन है, बस हमने साइड में नोट डाउन कर लिया है। अलग केस तब बनाएंगे जब सी बाकी किसी का कंफ्यूजन करेगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या दिया है, not more than two people live between A and G. A और जी के बीच में दो से ज्यादा लोग नहीं रहते हैं। क्या मतलब है इसका, दो से ज्यादा लोग नहीं, not more than to. इसका मतलब होता है दो या दो से कम हो सकते हैं। ए और जी के बीच में लोग कितने होने चाहिए, या तो दो होने चाहिए या फिर दो से कम भी चल सकते हैं। Not more than to का ये मतलब होता है ए और जी के बीच में दो या दो से कम लोग होने चाहिए। क्लियर है, आगे क्या दिया है देखो। अब ये पॉइंट अगर हम यहाँ पर रिलेट करने की कोशिश करते तो हो सकता था कि ये पॉइंट नहीं, क्योंकि ए और जी रिलेट करने जाएंगे तो कंफ्यूजन बहुत सारा होता। जिस कंडीशन में कंफ्यूजन बहुत सारा होता है उसको हम क्या करते हैं, साइड में नोट डाउन करते हैं, ठीक है। आगे क्या दिया है हमें, there is one person living between C and A who lives just below E. Point को समझते हैं जरा क्या दिया है हमें। पॉइंट को दिया है कि सी और ए के बीच में सिर्फ एक पर्सन आता है और ए जो कि ई के जस्ट नीचे रहता है। पॉइंट क्या था, only one person live between C and A, A who lives just below E. A कहां पर रहता है, ई के जस्ट नीचे। यहां पर इस पॉइंट को रिलेट करने की कोशिश करते हैं। यहां पर ए को अगर सी से कंपेयर किया है तो ए एक छोड़कर सिक्स फ्लोर पे आ सकता है और इसके जस्ट ऊपर ई यहाँ पर सातवें पर आ सकता है, ठीक है। पर सिर्फ गैप दिया है, मतलब हमें ऊपर नीचे दोनों भी तरफ चेक करना होगा। तो ऊपर तो आ सकता है, एक छोड़कर ए यहाँ पर आ सकता है और इसके तुरंत ऊपर ई यहाँ पर भी आ सकता है।
ठीक है, इस केस में ए फिर से हमें कंफ्यूज कर रहा है, ए या तो सिक्स फ्लोर पे आ सकता है या फिर ए सेकेंड फ्लोर पर आ सकता है। ठीक है, हम अलग केस कब बनाएंगे, जब ए दूसरे किसी का कंफ्यूजन करेगा। क्लियर है? यही पॉइंट आगे रिलेट करने की कोशिश करते हैं। अगर ए को सी से एक फ्लोर छोड़कर ऊपर लेते हैं तो ए तो आ सकता है यहाँ पर, पर क्या इसके तुरंत ऊपर ई आ सकता है? नहीं आ सकता है। तो ई को कहाँ पर नीचे चेक करते हैं, ए को एक छोड़कर ए यहाँ पर आ जाएगा और ई इसके तुरंत ऊपर मतलब यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर हुआ है? अब इस पॉइंट में इसको रिलेट करने की कोशिश करते हैं। सी अगर यहाँ पर ले लिया हमने, क्योंकि सी खुद ही फिक्स नहीं है ना, सी अगर यहाँ पर ले लेते हैं तो ए यहाँ पर आ जाएगा, ई यहाँ पर आ जाएगा, हो सकता है। सी अगर हमने यहाँ पर ले लिया तो एक छोड़कर ए यहाँ पर आ सकता है, क्योंकि इसमें एक छोड़कर ए नीचे जा सकता है क्या? नहीं जा सकता है। तो सी यहाँ पर ले लिया तो एक छोड़कर ए यहाँ पर आएगा, पर इसके तुरंत ऊपर ही आ पाएगा क्या? नहीं आ पाएगा। इस केस में मैं फिर से एक बार बताता हूँ, सी ऊपर और नीचे दोनों जगह पर आ सकता था। ठीक है, अगर सी और ए के बीच में ये जो कंडीशन हमने देखी है इसको रिलेट करने की कोशिश करते हैं तो सी हम यहाँ पर ले लेते, एक छोड़कर ए यहाँ पर, ई यहाँ पर नहीं आ सकता था। इसका मतलब इस केस में सी यहाँ पर नहीं आना चाहिए। तो ये कंफ्यूजन जो था हमारा ये तो क्लियर हो गया। ठीक है, इसका मतलब सी डेफिनेटली यहाँ पर आ जाएगा, इसके नीचे एक फ्लोर छोड़कर ए यहाँ पर आ जाएगा और ई यहाँ पर। क्लियर हुआ है सबको? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ये पॉइंट तो हमने सारा रिलेट कर दिया है, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या दिया है हमें, the total number of persons living between F and B is same as the total number of persons living between F and A. Point क्या है, एफ और बी के बीच में जितने लोग रहते हैं उतने ही लोग कहाँ पर रहते हैं, एफ और ए के बीच में। इन दोनों के बीच में जो भी लोग रहते हैं वो क्या होने चाहिए थे, सेम होने चाहिए थे। अब कुछ ऐसा ही कंडी-, कुछ ऐसी ही कंडीशन हमने कल वाले सेशन में डिस्कस की थी। क्या किया था, देखो एफ बी से जितना दूर है उतना ही ए से दूर है। इसका मतलब क्या है, एफ ए और बी इन दोनों के बीचों बीच में होना चाहिए, है ना, क्योंकि यहाँ का गैप और यहाँ का गैप तभी सेम हो सकता है जब वो उन दोनों के एग्जैक्टली बीच में आता हो। क्लियर हुआ है? ठीक है, और आखिरी पॉइंट क्या दिया था हमें, बी जो आ, क्या दिया था, B lives below F. B जो है एफ के नीचे रहता है, मतलब ये कैसा सिनारियो आ जाएगा, ए ऊपर आ जाएगा, फिर एफ आ जाएगा और फिर बी आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि बी लिव्स बिलो एफ और यहाँ पर जितने भी लोग हैं ये कैसे होने चाहिए थे, सेम होने चाहिए थे। ये हमें क्लियर होता है आखिरी लाइन से। क्लियर हुआ है? ठीक है, अब तक हमने क्या किया है, जो भी इंफॉर्मेशन रिलेट हो सकती थी हमने रिलेट कर दी है। क्लियर है? ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं। अब इस केस में हम ये वाली इंफॉर्मेशन रिलेट करने की कोशिश करते हैं। अगर रिलेट किससे करते हैं हम? कर सकते थे ए से कर सकते थे, क्योंकि इसमें और सी में यहाँ पर कॉमन क्या है, यहाँ पर ए कॉमन है, तो ये पॉइंट हम ए से रिलेट कर सकते थे। अब देखो ए खुद ही फिक्स नहीं है तो कोशिश करते हैं इसका क्या हो सकता है। अब सी यहाँ पर है तो अगर हम ए यहाँ पर लेते हैं, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर ए यहाँ पर लेते हैं, ठीक है, तो ए के नीचे एफ और बी आने चाहिए थे। मान लो हमने ए यहाँ पर लिया तो इसके नीचे एफ और बी के लिए जगह है क्या हमारे पास? नहीं है। इसका मतलब इस केस में ए यहाँ पर आ सकता है क्या? नहीं आ सकता है, ठीक है। ए कंफर्म कहाँ पर आना चाहिए था? यहाँ पर आना चाहिए। इसके तुरंत ऊपर कौन होना चाहिए? ई होना चाहिए। क्लियर हो गया। अब इस केस में ए का तो कंफ्यूजन क्लियर हो गया, ठीक है। अब बाकी की चीजें रिलेट करने की कोशिश करते हैं। ए के नीचे एफ और उतने ही लोग छोड़कर बी होना चाहिए। अब ए के नीचे एफ या तो पांचवें पे आ सकता है, या तीसरे पे आ सकता है, या फिर दूसरे पे आ सकता है, ठीक है। हम सारी पोजीशंस पर चेक करते हैं। अगर हम एफ को पांचवें फ्लोर पे लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर ए और एफ के बीच में लोग कितने हो जाते हैं? ए और एफ के बीच में लोग जीरो होते हैं, तो बी और एफ के बीच में भी लोग कितने होने चाहिए थे? जीरो। तो यहाँ पर तुरंत छोड़कर बी आ सकता था क्या? यहाँ पर नहीं आ सकता था। इसका मतलब एफ यहाँ पर नहीं आना चाहिए था, ठीक है। अब देखो यहाँ पर चेक करते हैं, एफ यहाँ पर अगर लेते तो क्या होता देखो, ठीक है, कंडीशंस हमें याद होनी जरूरी है। अगर एफ यहाँ पर लेते तो क्या होता, ए और एफ के बीच में कितने लोग आ रहे हैं? दो लोग। यहाँ पर दो लोग आ रहे हैं, मतलब यहाँ पर भी कितने लोग आने चाहिए थे? दो। तो एफ के नीचे दो लोग छोड़कर बी आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। और सेम चीज़ कब हो जाएगी? जब एफ यहाँ पर लेंगे, ए और एफ के बीच में तीन आ जाएंगे और एफ यहाँ लिया तो तीन छोड़कर नीचे बी नहीं आ सकता था। इसका मतलब इस केस में एफ और बी नहीं आ सकते हैं, मतलब ये केस हमारी क्या हो गई है? कैंसिल। यहाँ से हमें सॉल्यूशन नहीं मिल सकता है। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर क्या दिया है हमें? ए और एफ, इसके नीचे एफ। अब एफ के लिए यहाँ पर दो ही जगह थी, है ना। अब दोनों जगह पर चेक करते हैं। अगर हम एफ को यहाँ पर लेते हैं तो ए और एफ के बीच में गैप वन आता है। ये गैप वन आया तो ये भी गैप कितना आना चाहिए था? वन। यहाँ पर एक छोड़कर भी आ सकता है क्या? नहीं आ सकता है। तो ये भी केस क्या हो जाएगी हमारी? कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। आगे देखते हैं क्या दिया है। अब यहाँ पर ए के नीचे एक ये जगह खाली है, दूसरी, तीसरी और चौथी, इन चारों में से किसी भी जगह पर एफ आ सकता था, ठीक है। पर अगर हम एफ को यहाँ पर लेते तो इसके नीचे बी चाहिए था, तो जगह नहीं है बी के लिए, तो एफ यहाँ पर नहीं आ सकता था।
ठीक है, देखो तो एफ की एक जगह तो कैंसिल हो गई, अब बची सिर्फ तीन। इन तीनों पर हम एफ को चेक करते हैं। अगर हम एफ को यहाँ पर लेते तो इस कंडीशन के अकॉर्डिंग ए और एफ के बीच में गैप कितना है, तीन, तो यहाँ पर तीन छोड़कर बी नीचे जा सकता है क्या? नहीं, मतलब एफ यहाँ पर भी नहीं आएगा। यहाँ पर अगर लेते हैं तो दो का गैप आ रहा है ए और एफ के बीच में, यहाँ पर दो गैप छोड़कर बी आ सकता है क्या? नहीं, मतलब एफ यहाँ पर भी नहीं आएगा। आखिरी यही पोजीशन बचती है। ए और एफ के बीच में कितने लोग आ रहे हैं? सिर्फ एक, यहाँ पर एक आ रहा है तो यहाँ पर भी कितने आने चाहिए थे? एक, मतलब एक फ्लोर छोड़कर यहाँ पर कौन आना चाहिए था? बी। क्लियर हुआ है? क्या किया हमने अब तक क्लियर हुआ है? ठीक है, अब देखो क्या किया है। अब ये इंफॉर्मेशन तो हमारी यूज़ हो चुकी है, इसको हमने यूटिलाइज कर लिया है। अब हमारे पास सिर्फ एक ये पॉइंट बचा है कि ए और जी के बीच में दो से ज़्यादा लोग नहीं होने चाहिए थे। फिलहाल जी के लिए सिर्फ हमारे पास दो जगह खाली है, जी इनमें से किसी भी जगह पर आ सकता था। ठीक है, पर जी को अगर हम यहाँ पर लेते थे तो ए और जी के बीच में कितने लोग हो जाते? चार लोग हो जाते, जो कि ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करते। इसका मतलब जी यहाँ पर आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। जी कंफर्म कहाँ पर आना चाहिए था? यहाँ पर। ए और जी के बीच में कितने लोग आ रहे हैं? देखो यहाँ पर दो ही लोग आ रहे हैं, तो ये कंडीशन पूरी पूरी सेटिस्फाई हो चुकी है। ठीक है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो चुकी है, इनमें बचा कौन है? सिर्फ एच, तो एच आ जाएगा पहले फ्लोर पर। ठीक है, ये सॉल्यूशन आपके सामने है। क्लियर हुआ है दोस्तों? ठीक है, अब देखो क्या है इसमें, हमने अब तक क्या किया है, ये पूरी पजल सॉल्व कर ली है। ठीक है, यहाँ पर हमें क्या थोड़ी सी डिफिकल्ट लगी होगी कल की पजल से ये, क्यों? क्योंकि इसमें जो इन्फॉर्मेशन कंफ्यूज, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करने वाली थी, ये थोड़ी ज़्यादा थी। और जैसे कि मैंने कल कहा था कि पजल डिफ़िकल्ट कहाँ से बन सकती है, एक तो कंडीशन कॉम्प्रिहेंशन के लिए डिफ़िकल्ट आएगी, नहीं तो जो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा कंफ्यूज करेगी वो हमें ज़्यादा दी जाएगी। क्लियर हुआ है? ठीक है, अब देखो मैंने कल भी कहा था कि पजल सॉल्यूशन का स्पीड जो होता है वो किस बात पर डिपेंड होता है कि ये जो कंफ्यूज करने वाली इंफॉर्मेशन है इसको हम कितने डिसिप्लिन्ड मैनर में हैंडल करते हैं। ठीक है, तो ये बस अप्रोच शेयर करने की यहाँ पर कोशिश की है। अगर आपको ये अप्रोच अच्छा लगा है तो इसी बने रहिएगा साथ में, हम इसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, stay tuned and have a nice day.